Hello guys, welcome to my channel. I am Pallavi. I hope आप सब अच्छे होंगे। सो गाइस, आज मैं आप लोगों के साथ एक Skincare वीडियो शेयर करने वाली हूँ। सो चलिए स्टार्ट करते हैं। सो फर्स्टली हम यहाँ लेंगे एक fresh cucumber. And guys you know cucumber हमारे skin के लिए कितना सही होता है। सो, इसके हम दो स्लाइस काट लेंगे एंड इसे हम रखेंगे अपने आईज़ पे, क्योंकि सबसे मेजर प्रॉब्लम हमारा डार्क सर्कल होता है। सो cucumber में vitamin C and folic acid की मात्रा होती है। सो वो हमारे डार्क सर्कल को, हमारे आइज़ के puffiness को रिड्यूस करने में बहुत ज़्यादा हेल्प करता है। एंड ये बहुत ही रिलैक्स फील भी कराता है गाइस, ट्रस्ट मी, बहुत अच्छा लगता है। सो या देन मैंने अगेन दो स्लाइस लिया है एंड उसे मैं अपने face पे अच्छे से रब कर रही हूँ, जिससे कि हमारा जो skin है वो थोड़ा एक्सफोलिएट होगा। जैसा कि मैंने कहा इसमें vitamin C and folic acid की मात्रा होती है, तो इससे जो हमारा skin होता है वो थोड़ा टाइटन होता है। और अगर आपको open pores की प्रॉब्लम है तो ये उसे भी रिड्यूस करता है। एंड अगर आपको पिगमेंटेशन की प्रॉब्लम है तो ये उसे भी रिड्यूस करता है। हमारे face को ये लाइट एंड ब्राइटन करता है। सो ये बहुत ही अच्छा इफ़ेक्ट डालता है हमारे skin पे। सो, अब मैं इसे अच्छे से क्लीन कर लूँगी एंड इसे पैड ड्राई कर लूँगी मैं। एंड गाइस इसकी सबसे अच्छी बात ये है कि इसके कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं होते हैं। नेक्स्ट हम लेंगे Tomato एंड इसे मैं हाफ कट कर लूँगी। एंड नेक्स्ट मैंने यहाँ लिया है suger एंड इसे मैंने हल्का सा पीस लिया है, दरदरा सा, ताकि ये अप्लाई करने में थोड़ा इजी हो। सो Tomato का जो जूस होता है वो भी हमारे skin के लिए बहुत ही अच्छा होता है। ये हमारे skin को ब्राइटन करने में हेल्प करता है एंड स्क्रबिंग हमारे face के लिए बहुत ही ज़्यादा अच्छी होती है। आप वीक में दो बार स्क्रब करें, ये आपके face पे बहुत ही अच्छा रिजल्ट देगी। एंड Tomato का जो जूस होता है वो हमारे skin पे टोनर की तरह भी काम करता है। एंड आपकी skin अगर ऑयली है तो ये oiliness को भी कम करता है। सो, जब तक इसका कचूमर ना निकल जाए तब तक हम इसे अप्लाई करेंगे। एंड then मैंने इसे पैड ड्राई कर लिया है। नेक्स्ट हम चलेंगे अपने नेक्स्ट स्टेप की तरफ। एंड फर्स्टली हम लेंगे यहाँ पे बेसन। तो मैंने वन टेबलस्पून बेसन लिया है। एंड then हम इसमें लेंगे aleovera gel. तो मैंने हाफ टेबल स्पून इसमें aleovera gel mix किया है। Then हम यहाँ लेंगे half tablespoon honey. So next हम इसमें लेंगे दही।
multani mitti and pinch of turmeric. So इन सब चीज़ों को हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे क्योंकि इसे हमें एज अ मास्क अप्लाई करना है। एंड आप लोग जानते हो कि इसमें जितने भी इंग्रेडिएंट्स मैंने यूज़ किए हैं उन सब के कितने ज़्यादा फ़ायदे हैं। एंड समर सीज़न है तो आपको ऐसे फेस मास्क अप्लाई करना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। इससे आपकी स्किन जो है वो हाइड्रेटेड भी रहेगी। एंड अभी समर के सीज़न में टैनिंग की प्रॉब्लम होती है तो ये उसे भी रिड्यूस करने में बहुत ही ज़्यादा हेल्प करती है। तो आप इस फेस मास्क को वीक में दो बार अप्लाई करें एंड आपको बहुत ही अच्छे रिजल्ट मिलेंगे। एंड मोस्टली हमारे जो फोरहेड के एरिया होते हैं वहाँ पे हमें टैनिंग ज़्यादा होती है, तो आप वहाँ बहुत ही अच्छे से इसे अप्लाई करें। तो मैंने इसे अपने पूरे फेस पे अच्छे से अप्लाई कर लिया है एंड दस मिनट तक मैं इसे छोड़ दूँगी। तो आप देख सकते हो ये ड्राई हो चुका है। सो, हम इसे स्क्रब करते हुए अपने फेस से निकालेंगे। हमें इसे पानी से धोना नहीं है, स्क्रब करना है ताकि हमारे जो dead skin है वो भी इसके साथ निकल जाए एंड जो अनवांटेड हेयर होते हैं वो भी निकलने के चांसेस होते हैं। तो आप इसे स्क्रब करते हुए निकालें, ज़्यादा अच्छा रहेगा। तो आप देख रहे हो मैं इसे अपर डायरेक्शन में निकाल रही हूँ। एंड गाइज़ ट्वेंटी टू को var puja है तो आप उसके पहले ये अपने स्किन को अच्छे से प्रेप कर सकते हो makeup के लिए। एंड ये वीडियो अगर आपके लिए हेल्पफुल होता है तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक कर दें एंड शेयर कर दें। एंड ये वीडियो आपको कैसा लगा नीचे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। सो, अब मैं इसे अच्छे से क्लीन कर लूँगी। एंड अगर आप मेरे चैनल पे अभी नए आए हैं तो इसे सब्सक्राइब कर दें इस तरह के वीडियो और देखने के लिए। And guys it feels so light, so soft. आप ये ज़रूर ट्राई करें गाइज, आपको बहुत अच्छे रिज़ल्ट मिलने वाले हैं। सो, अब आप कोई भी अपने पसंद का मॉइस्चराइज़र अप्लाई कर सकते हो अपने फेस पे। एंड इसे मैं अपने फेस में पुश करते हुए लगा रही हूँ। एंड नोटिफिकेशन बेल को दबाना आप बिल्कुल ना भूलें, क्योंकि अगर आप नहीं दबाओगे तो मेरे वीडियो की नोटिफिकेशन आपके पास नहीं पहुंच पाएंगे और आप ऐसे वीडियोस नहीं देख पाओगे। सो या गाइज़, आज के लिए यही था। इस मैंने अपने फेस को ऐसे ही प्रेप किया है अपने var puja के makeup के लिए, जिसे बरसात पूजा भी कहते हैं। सो या गाइज़, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। बाय, टेक।